ये गाइस, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सब बढ़िया होंगे। तो गाइस, आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि मैं ये डिज़ाइन कैसे बनाती हूँ मशीन से। यानी कि यदि आप कढ़ाई करते हैं या करने को सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगी। इस केवल एक वीडियो को देखने मात्र से आप आसानी से मशीन के द्वारा कढ़ाई कर लेंगे, यानी कि गियर से लेकर और पॉडल चलाने तक की सभी प्रोसेस मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है मेरा कढ़ाई का मशीन। आप लोग पहले भी देख चुके होंगे इस मशीन को। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि पौडल को चलाते समय कैसे गियर को दबाएंगे। ये जो मशीन है वो पौडल वाला है, यानी कि पैर से चलाना पड़ता है इसको। ये इलेक्ट्रिसिटी वाला नहीं है, इसको पैर से चलाना पड़ता है। ये देखिए, ये गियर है, इसी को गियर बोलते हैं। इसको जितना दबाएंगे ना, राइट साइड जितना ले जाएंगे उतना ही जो हमारा साटन होगा वो चौड़ा आएगा। तो आप सोच रहे होंगे साटन क्या होता है, तो देखिए ये जो हम कढ़ाई करते हैं और धागा जो निकल कर आता है ना, उसको हम लोग साटन बोलते हैं। और पता ना आप कुछ और उसको बोलते होंगे, पर हमारे यहाँ इसे साटन बोला जाता है। तो ये देखिए, आप जितना इसे दबाएंगे उतना ही ये जो डिज़ाइन है वो चौड़ा आएगा। जैसे जैसे हम गियर को दबाते हैं तो ऊपर के तरफ एक नंबर होता है। देखिए ये नंबर है, यहाँ लिखा होता है कि जो हमारा साटन है वो कितना चौड़ा हो रहा है। तो आप वहाँ पे देख भी सकते हैं कि हमें कितना चौड़ा चाहिए, वहाँ पे चौड़ाई देख सकते हैं। और जितना चौड़ा आप यहाँ लेंगे ना, उतना ही चौड़ा आपके कपड़े पे डिज़ाइन बनेगा यहाँ पे। यानी कि पूरे इस मशीन में जो डिज़ाइन बनाने का प्रक्रिया है वो हमारे गियर पे डिपेंड करता है। जैसे ये देखिए, गियर को दबाते हुए इस तरीके से मशीन को चलाएंगे, घुटने से गियर को दबाना है इस तरीके से। चलिए ऊपर की तरफ दिखाते हैं कैसा डिज़ाइन बन रहा है। ये देखिए, ये कहीं पतला और चौड़ा आपको दिख रहा होगा। ये गियर के वजह से ही हुआ है। गियर को ज़्यादा दबाया गया है वहाँ चौड़ा दिख रहा है, गियर को जहाँ कम दबाया गया है वहाँ पतला दिख रहा है। और यदि गियर को बिल्कुल ही छोड़ देंगे, बिना दबाए चलाएंगे तो केवल रनिंग आएगा, यानी पतला जो बीच में आप देख रहे हैं डिज़ाइन जो बनाया गया है वो केवल रनिंग चलाकर बनाया गया है, यानी कि बिना गियर को दबाए बनाया गया है। यानी कि गियर पे यदि हमारा कंट्रोल हो गया, यानी कहाँ कितना दबाना है, कैसे दबाना है, यदि हम जान गए तो हम आसानी से किसी भी डिज़ाइन को बना सकते हैं।
और आपको तो पता ही होगा कि मशीन से डिज़ाइन बनाना कितना आसान होता है। बिल्कुल आसानी से और बिल्कुल कम टाइम में हम डिज़ाइन को बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप ही लोग कमेंट पे ये वीडियो बनाए थे। आप लोग का कमेंट आया था कि गियर को कैसे दबाना है, आप थोड़ा सा मशीन चला कर गियर को दबाते हुए दिखाइए। सो इस वीडियो को हम अपलोड किए हैं आप लोग के लिए। तो उम्मीद है आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगा। यदि पसंद आए तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दबा दीजिए बेल आइकन और बन जाइए मेरे इस प्यारे से ज्ञान लोक फैमिली का एक प्यारा सा सदस्य। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सबको समझ में आ गया होगा कि गियर को कैसे दबाना है और बाकी आप प्रैक्टिस कीजिएगा, दो तीन दिन प्रैक्टिस कीजिए, आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे कितना दबाना है। क्योंकि जब आप डिज़ाइन बनाएंगे ना तो आपको खुद ब खुद समझ में आने लगेगा कि मुझे यहाँ पे पतला डिज़ाइन चाहिए, यहाँ पे चौड़ा चाहिए, तो आप गियर को उसके अनुसार कंट्रोल करना सीख जाएंगे। इस वीडियो में हम केवल गियर से रिलेटेड बातें ही बताए हैं। यदि आप और भी डिटेल्स में जानना चाहते हैं बाकी चीज़ें तो उसके लिए वीडियो हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।